कुछ नमर वन में बिटा रीट करते हैं क्या बोल रहे हैं कि रहे हैं इन ट्रांगल ABC, राइट अंगल एक B, आपको कहरें बिटा एक राइट अंगल ट्रांगल है ABC नाम का जिसमें हमारे पास जो राइट अंगल है वो B के उपर है, तो आपको यहाँ पर पहले तो फिगर बन अब फिगर कह रहे है कि ट्रांगल ABC जिसमें राइट अंगल बिटा बी पे है, तो याद रखना बिटा राइट अगल अगर बी पे है, तो 90 डिग्री जो है वो B के उपर आएगा, अब बचता है A और C, अब यहाँ पर हमें पास A और C है बिटा, अब आपकी चोई है A किस किसी को भी माल लो, जैसे मैं इसको A माल लेता हूँ, इसको C माल लेता हूँ, आपकी चोईसे बिटा, आप किसी भी तरीके से इसको कर सकते हो, अब ध्यान से लिखो बेटा आँगे, कह रहे है A B इकोल 24 cm and B C इकोल 7 cm, तो A B जो है यह मेरे को 24 cm दिया हुए, और B C मुझे 7 cm दिया हुए, 7 cm दिया हुए, अब कह रहे है, डिटर्माइन करो, साइन A, कॉस A, साइन C, कॉस C, बढ़ चार अलग-लग चीज़े निकालने के लिए बोल रहे है, बट पहला पुएंट तो मेरा यह रहेगा यहांपे बिटा, कि आपको इस ट्रांगल में A B तो देदी है, B बिटा, C तो दिया है, AC तो आपको दिया इन है, तो अब आपको इहांपे पहले कह कहनeltИ के लिएakah, पहले आपको इहांपे पाईथागॉरस ट्राम लगानी पड़े ति बिटा, और पाईथागॉरस से पहले आपको AC निकालना पड़े गा, तो आप यहांपे लिखोगे ब using Pythagoras theorem formula, बिटा हमेरे पास high potential use का square equals to perpendicular का square plus base का square so high potential use, ये 90 के सामने वादá high potential use होते है बिटा तो ये मुझे दे नी रखा तो इसका नाम के है पिटा AC यहाँ में लिख दूँगा AC का square equals to अब हमारे पास है परpendicular और based मैंने आपको परpendicular and base ест यैसे लेजे हैं वह आपको बताया हूँ इस अब कुछ की है किसी को भी कुछ भी मान शकते हो जब आप पाइठागों शरम लगारे हो तो अधरवाइस ने तो अब यहाँ मैं A C 24 का स्क्वेर हो जगा बिटा 576 प्लस 7 का स्क्वेर हो जगा 49 फिर AC इकोज तो यह स्क्वेर है बिटा इदे रखके अंडर रूट हो जगा और 576 में 49 प्लस करेंगे तो आएगा 625 अब 625 बिटा किसका होता है 625 हमारा होता है बिटा 25 cm 35 cm अब आपको निइकालना क्या किया है बिटा इक एक करके जो जो चीज़े निआ है उसके साइब समसोचतें यहांपर जो भी साइन प्रूंक्शन में साइन ए तो अब आपको यहाँकर नös अलगे है यहाँकर आपको तो मतलब A मेरे पास यहां पर थीट है, अब अगर आपके पास A थीट है बिटा, तो फिर perpendicular कॉन होगा, फिर perpendicular होगा मेरा 7 और base होगा 24, ज्यान से जगो बिटा, A के context में अगर आप बात करोगे, तो A के context में perpendicular होजेगा 7 इसके सामने मला और base होजेगा 24, इस तीज का ज्यान ठ मेरे पास BC, P है मेरे पास BC, और H मेरे पास क्या है, है मेरे पास AC, अब values पूट कर दो, BC के जगे आजगा 7 और H के जगे आजगा AC के जगा 25, अब यही आपका answer होजेगा, अगर यह cancel होजेए, तो कर दो, नहीं हो रहा तो यही आपका final answer होजेगा, अब इसी पे इसमें आप से कॉस से ही माँगें, कॉस A, कॉस का formula दा दा बिटा, B by H, base upon hypotenuse, अब यहापे फिर से बिटा, बही बात आगी, कि आपको यहापे किसके context में सोचना है, आपको यहापे A के context में सोचना है, A के context में अगर आप सोचोगे, तो A मेरा ही रहा, A के सामने वला आपका P होता है, तो इसका मताब base आपका 24 है, A, B, तो base की जगहाँ आपका A, B, upon hypotenuse की जगहा, A, C, A, C, तो अब A, B की जगहाँ जगहाँ 24 और A, C की जगहाँ 25, अगर यह cancel हो जाए, तो कर दो, नहीं हो रहे तो आपका यही आंसर खतम हो जाएगा, अब यह तो होगे आपका first part, चलते है second part के तरह, second part में आपको कह रहे है कि sign निकालो, लेकिन इस बरी जो आपका theta रहने वाला है ना बिटा, वो C रहने वाला है, C, तो अब इसका मताब मुझे इस figure में तो चेंज करना पड़ेगा, तो change करने के लिए मैं नीचे बनाता हूँ बिटा figure, change करने के लिए मैं figure को नी से की context में सोच रहे, तो C मेरे पास ही था तो C का खीटा आपर, अब थीटा के सामने वारा परपटिकलर होता है, यानि कि इस बरी perpendicular 24 हो गया, पिछली बरी मेरा perpendicular कितना था भीटा, पिछली बरी मेरा perpendicular 7 था, और base मेरे पास 24 था, जब मैं A के context में सोच रहा था, अब मैं A के context आपका C के context में परपेंडिकुलर A B अपाउन A C यह So A, B है 24 और A, C आपका 25 यह आपका साइन का हो गया अब इसी तरी किसा आप किसा निकाल लोगे इसी तरी किसा आप कोस कभी निकाल लोगे कोस जी तो फॉर्मला हो कहा B by H So B अब आपका बेटा B, C हो चुक है Yes बेटा, B, C और A, C So 7 upon 25 यह आपका आंसर हो चाहेगा